ट्रम्प के कान को चीरते वी निकली गोली अमेरिका में चुनाफ से पहले पूर राश्पती डोनार्ड ट्रमप पर हमले की कोशिश हुई है उनके कान में करीब से गोली चली जिससे आधा चैरा खुन-खुन हो गया पैंसिल्वेनिया के बटलर में डोनाल्ड ट्रम की रेली के दोरान गोली बारी की घटना हुई गोली बारी की घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई और दो घंबी रूप से गायल हो गई वीडियो में दिख रहा है कि गोली ट्रम के दाइने कान के उपरी इससे को चीर कर निकल गई हमलावर बोके पर हुआ ढेर अमेरिकी जाज एजेंसियां इस मामले को डोनाल ट्रम की हत्या के साजिश के रुख में देख रही है पूर्व अमेरिकी राश्टपती की सुरक्षा में तैनाथ यूएस सीक्रेट सर्विस के एजेंट्स ने हमलावर को मार गिराया है हमले से जुड़ा एक वीडियो भी सामने आया है जिसमें मेरिकी सीक्रेट सर्विस की तेजी देखी जा सकती है बाज जैसी नज़र लखने वाला सीक्रेट सर्विस के स्नाइपर ने पहले हमलावर को भाप लिया था सीक्रेट सर्विस के स्नाइपर ने एक छट से सैकडो गच की दूरी पर हमलवर को गोली मारी इमारत की छट से बनाये गया निशाना डोनाई ट्रम के कान पकड़ते ही सीक्रेट सर्विस स्नाइपर अपनी बंदूग से पीछे अटकर देखता है बता देखिए वैस समेथा जब ट्रम पर गोली चल चुकी थी और उनके कान में लगी थी राइफल से लैस एक यूवक लगबग 120 मीटर की दूरी पर एक इमारत की छट पर था कानून परवर्ता ने घटना सर से एक एया स्टाइल राइफल बनामत की है 20 साल का था हमलावर मैथ्यू कुरुक्स हमलावर की पैचान वैथल पारक पेंसिल्वेनिया के रहने वाले 20 साल के थॉमस मैथ्यू कुरुक्स के रुपे हुई है यूएस सीक्रेट सर्विस की जवावी कारवाई में हमलावर के सीर में गोली लगी और वैं मोके भरी डेर हो गया डोनाल ट्रम का ओपन एर केंपेंड बटलर फार्म शो ग्राउंड में अयोजित किया गया था ये इतना ओपन स्पेस था कि स्नाइपर को निशाना साथने में कोई परिशानी नहीं हुई नहीं है है कि झाल बिलेकान ऑपन साथने में गुः बेंगर अजाने में खड Veterсь ट्रा instरप्चार को इल accents कि अयोजित कि सीर स बाह सकतepy कि वजशई पर सिलेफिक पसे बटल किभलस भराउंब हैं में आपन फेश्छुीं